हेलो क्रिकेटिक वल वेलकम बैक तो कवसुप और क्रिकेट आकड़ा में यूटूब चैनल आज की वीडियो में हम बात करने वाले हिप डॉमिनेंट एंड डॉमिनेंट बॉलर्स के बारे में जो जो स्टीफन जो राजस्तार रॉयल्स के फास्ट बोलिंग कोच है उन्होंने इसके बारे में रिसर्च किया है जिसने भी हमारे यूटूब चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हम बहुत सारे क्रिकेट रिलेडेड़ फिजिकल फिटनेस इन सभी चीजों के वीडियो दालते हैं तो यह आप आपके क्रिकेट के लिए फाइदा होगा तो सब्सक्राइब कीजिए मैं आपको इस बताऊंगा नीड ऑमिनेंस बॉलर्स में क्या होता है और अगर आप देखोगे बहुत तेज होते हैं उनकी स्प्रिंटिंग और उनका बेसिकली उनका बॉलिंग डिपेंड होता है रनिंग और स्प्रिंटि स्ट्रेंद के उपर आप बहुत सारे फाज बॉलर्स देखोगे नी डॉमिनेंट बॉलर्स में वह अराम से भाग के आते हैं जैसे कि बिगेश एक्जमपल इस मलिंगा और शौन टेड जो आराम से आते हैं और लाश्ट मॉमेंट में स्लिंगिंग एक्शन में डालते हैं त बहां से उलों स्पीड जनरेट करते हैं ठीक है तो अब आते हैं बैक फूट कॉंटेक्ट से फ्रंट फूट कॉंटेक्ट में तो नी डॉमिनेंट बॉलर्स जो रहते हैं इससे में एक्जमपल दिया था मलिंगा देन शौन्टेड वक्कार यूनीज जेफ थॉम्सम यह सब अब साइड़न बॉलर्स और स्लिंगिंग एक्षन है तो उनका जो नीज रहता है ज्यादा बेंड होता है तो नी डॉमिनन बॉलर्स में जब आपका नीबेंड हो जाता है तो आपको सिंक्रणाइज करने के लिए आपको बॉड़ी स्टेच करना पड़ता है क्यूंकि जब आप प्रीटन लेते हो जो नी डॉमिनन बॉलर जब नी ज्यादा बेंड होता है तो प्रीटन लेने के लिए उन्हों को ठोड़ा टाइम लगता है तो टाइम लगने से क्या होता है कि अगर आप आप स्पीड तेज करोगे तो सिंक्रनाइस नहीं होगा तो सिंक्रनाइस होने क कहा कि उनका strength पूरा last moment में आता है तो आपने देखा ही रहेगा कि जो भी शॉन टेड मलिंगा वा करनी फुरे sling slingy action में डालते हैं और उनका most of the power last moment में आता है पर hip dominant में वेशा नहीं है उलोग तेज भागते हैं और hip dominant में basically आपको semi side on और front turn ballers मिलेंगे उन्हें तेज भागना पड़ता है और back foot contact से front foot contact में वहुत तेज होते हैं अगर वह तेज होते हैं तो उनका arm speed भी तेज होते हैं उन्हें जरूरी नहीं है कि पुरा stretch करना क्योंकि वह synchronize होना बहुत जरूरी है उनका back foot to front foot contact भहुत तेज होना चाहिए तो ही उनका arm speed भी अच्छे से आएगा और उनको speed मिलेगा अभी आप देख सकते हो कि जो भी फास बोलर से बेसिकली जोफ्रा आर्चर बिगेश एक्जमपल अभी जो यंग प्लेयर से सब लोग जोफ्रा आर्चर को देखते इतना तीज क्यों डालता है तो उनका action बहुत अच्छा है अगर आपको कुछ follow करना रहेगा तो जोफ्रा जोफ्रा आर्चर का action बहुत बढ़िया है इसके पहले जो वीडियो बना है shoulder hip separation का बारे में उसमें यह तीनों टाइप के जो बॉलिंग है side on semi side on front on उसमें मैंने बता है तो आप एक बार ओछे की जिया pretend क्या होता है bracelet क्या होता है उसमें सब बता है तो यह यह चीज आपको वहाँ पर फाइदा होगा और अगर आपको पता ने करना है और जैसे मैंने बताया कि नी डोमिनेन बॉलर्ज का नी ज्यादा बेंड होता है और बेसिकली मोज्ट ऑफ दो बॉलर्ड वोलों साइड़न होते है और उनको फुल श्ट्रेच करना पड़ता है और लिदो dominant ballers को तेज भागना पड़ता है बैक फूट टो फ्रंट फूट कॉन्टेक्ट उनका तेज आता है आम स्पीड तेज रहता है तो यह चीज़े है अब डॉमिनेंट baller andai dominant baller तो तॉन्व टाइप जो ballers है उनको अलग अलग ट्रेनिंग करनी परती है बेसिकल है जीम ट्रेनिंग बहुर ही बहुत जीजह है जैसे सब लोक बोलते है कि strength पावर चाहिए पर बेसिकली जो ही डॉमिनेंट बोलर है उनको रंण रंणिंग और स्पीड वह पर चाता द्हान देना है और हीप डॉमिनेंट्ट बॉलर है उनको उसका स्ट्रेंद बहुत बढ़ता होना चाहिए और आपका जो बैक फूट है वो बैक फूट कॉंटक स्टीफ होना चाहिए इसके लिए आपको बहुत ट्रेनिंग करने ज़रूरी है बेसिकली बहुत सारी रनिंग एंड जो भी है जंपिंग उसके लिए मैं एक्सेसाइज बनाऊंगा और एक होम वरक आउट द किनों का बॉलिंग स्टाइल सेमी साइड ओन है और नीचे के जो तीन बॉलर्स है वो नी डॉमिनन बॉलर्स है उनका नी ज्यादा बेंड है और उनकी बॉलिंग स्टाइल साइड ओन दिख रही है यह नॉलेज बहुत इंपोर्डन चीज है इसे यूज करना आना चाहिए अगर आप प्रॉपर वे से करोगे तो आपका स्पीड बढ़ेगा आपका क्रिकेट टेकनिक बढ़ेगी और आपको इंजरी के चांसे बहुत कम हो जाते है तो प्लीज यूज इट प्रॉपरली और बोल फास्ट असमज यू कैन और आपको कुछ नया नॉलेज मिला है इसक क्वेर कीजिए अपने फ्रेंट के और सब्सक्राइब करना ने है बेल आइकोन को दबाएए तो यह आपको नोटिफिकेशन मिलेगा मैं देखता हूं कि बहुत सारे फॉलोर्य ऐसे है उनको नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आपको बेल आइकोन दबाना है उससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आपके क्रिकेट को फायदा मिलने आले हैं